नमस्कार, TOPPERS CLUB IAS ACADEMY में आपका स्वागत है। समीक्षाआधिकारी का जो एग्जाम होने वाला है उसमें हिंदी बहुत अहम रोल खेलती है। उसी में एक महत्वपूर्ण टॉपिक है तद्भव और तत्सम। वहां से क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है कि तद्भव किसे कहते हैं, तत्सम किसे कहते हैं, ये निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है या तत्सम है। साथ ही ये क्वेश्चन पूछ लेता है कि निम्नलिखित शब्दों में तद्भव और तत्सम बताइएगा। एक तद्भव शब्द दे देगा तो उसका तत्सम शब्द पूछेगा बहुविकल्पी, बहुविकल्पी के रूप में। <clears throat> मैं इसमें पूरा आपको पहचानने के नियम बताऊंगा। सामान्यतः यूट्यूब के जो भी वीडियो पड़े हैं आपके पाँच से छह नियम ही लिखे हुए हैं कि कौन सा शब्द तद्भव है और कौन सा तत्सम है, लेकिन मैं आपको विधिवत बारह नियम बताऊंगा जिसमें निन्यानवे परसेंट ये नियम फॉलो होते हैं। कुछ हंड्रेड परसेंट है कि जिनको वो जिन वर्णों का प्रयोग अगर किसी शब्द में हुआ है तो हंड्रेड परसेंट तद्भव होंगे, और कुछ ऐसे नियम हैं जो बताएंगे हंड्रेड परसेंट तत्सम होंगे। हम इस बात में डिस्कस करते हैं। देखिए तत्, तत्सम क्या है। देखिए जो शब्द है, शब्द के प्रकार है। तत्सम, तत्सम क्या है? तत्सम जो शब्द है वो दो शब्द से मिलकर बना हुआ है, तत् और सम है, ठीक है ना। तत्सम शब्द वो शब्द हैं जो संस्कृत से हिंदी में आए हैं और ज्यों के त्यों प्रयोग किए जाते हैं बिना परिवर्तन किए। यानी वो शब्द जो संस्कृत भाषा से हिंदी भाषा में आए और ज्यों के त्यों प्रयोग किए जाते हैं उन्हें हम तत्सम शब्द कहते हैं। तत्सम शब्द मैंने बताया आपको दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, तत् और सम। इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है ज्यों का त्यों, ज्यों का त्यों। यह भी पूछ लेता है कि तत्सम शब्द का वास्तविक अर्थ क्या है, तो इसका अर्थ है ज्यों का त्यों, यानी वे शब्द जो संस्कृत से हिंदी में आए और ज्यों के त्यों प्रयोग किए जाते हैं उन्हें हम तत्सम शब्द कहते हैं। इनमें ध्वनि परिवर्तन नहीं होता, यह इंपॉर्टेंट बात है। एक बार जब क्वेश्चन आया था कि निम्नलिखित में से कौन से शब्दों में ध्वनि का परिवर्तन नहीं होता, तद्भव था, संकर था, और उसी में एक आंसर आपका था तत्सम, उसका आंसर राइट था तत्सम, यानी तत्सम शब्दों में ध्वनि का परिवर्तन नहीं होता है। तो इस तरह से हमने अभी इसमें जाना कि तत्सम शब्द किसे कहते हैं। अब देखिए दूसरा है आपका तद्भव, ठीक है ना। जब भाषा समय के साथ साथ बदलती है, भाषा जन्म लेती है, भाषा विकसित होती है, भाषा यौवन ग्रहण करती है और फिर सामान्य में कुछ लोगों में ही वो सीमित रह जाती है। संस्कृत के साथ भी ऐसा ही हुआ था, हालांकि संस्कृत कभी भी जनभाषा नहीं रही है, लेकिन संस्कृत से कुछ शब्द हिंदी भाषा में आए, लेकिन उनका स्वरूप बिगड़ गया, बोलचाल का ढंग बदल गया, उनका ध्वनि का परिवर्तन हो गया।
ऐसे शब्द जो संस्कृत से हिंदी में आए और उनका स्वरूप बिगड़ गया, बदले हुए स्वरूप में प्रयोग होते हैं, ऐसे शब्दों को हम तद्भव शब्द कहते हैं। क्या बताया मैंने? दूसरा प्रकार है आपका तद्भव शब्द है। समय और परिस्थिति की वजह से तत्सम शब्दों में क्या हो गया? परिवर्तन हो गया। तो ये परिवर्तित जो शब्द हैं वो क्या कहलाते हैं? तद्भव शब्द कहलाते हैं। तो उसकी परिभाषा क्या हो जाएगी? परिभाषा ये हो जाएगी कि वे शब्द जो संस्कृत से हिंदी में आए और उनका स्वरूप बदल गया, बिगड़ गया, वो शब्द तद्भव शब्द कहलाते हैं। ठीक है, जैसे अग्नि है, अग्नि जो है ये क्या था? ये आपका तत्सम शब्द है। कैसा है? तत्सम शब्द है। लेकिन अब इसका प्रयोग कैसे होता है? अब हम बोलते हैं आग। तो देखिए अग्नि को हम आग बोल रहे हैं, अग्नि को क्या बोल रहे हैं हम? आग बोल रहे हैं। तो ये कैसा हो गया? ये हमारा क्या होगा? तद्भव है। कैसा है? तद्भव। तो इस तरह से पूछ लेता है कि अग्नि का तद्भव शब्द क्या होगा, तो उसका आंसर होगा हमारा आग। तो ये हमने बेसिक डिफरेंस बताया आपको कि तद्भव और तत्सम किसे कहते हैं। अब देखिए कैसे पहचानेंगे कि हम कौन सा शब्द तद्भव है और कौन सा तत्सम है। इसके मैं आपको बहुत महत्वपूर्ण नियम बताने वाला हूं। ये लगभग 12 नियम हैं। ये अभी तक इसमें से कुछ ही चीजों को लोगों ने YouTube पे बताया है, किताबों में है, लेकिन मैं पूरे के पूरे आपको 12 नियम बताऊंगा। पहला नियम क्या होता है? पहला नियम है कि जो तत्सम शब्द है, है ना, उसमें जो छा छत्री वाला है, जो छत्री वाला यानी जो संयुक्त व्यंजन है, जो छा छत्री संयुक्त व्यंजन है, इसका प्रयोग होगा। ध्यान रखिएगा कि जो तत्सम शब्द हैं, कौन से तत्सम शब्दों में किन किन का प्रयोग होता है? छा का होगा, त्रा का होगा, सरा का होगा, ध्यान रखिए इसका भी होगा, श्रृंग का भी, ठीक है। उसके बाद त्रा हो गया, सरा हो गया, ये है, और षटकोण वाला सा होगा, अनुस्वार होगा, विसर्ग का भी होगा और आपका अर्ध व्यंजन का प्रयोग होता है। मैं इसमें काफी आपको क्रम से बताऊंगा। अभी एक मोटा मोटा समझ लीजिए कौन कौन से है क्या, छा, त्रा, स्रा और एक संयुक्त व्यंजन है ज्ञा, इसका भी प्रयोग किसमें होता है? तत्सम में होता है। पूरे ये सारे चीजों को मैं डिटेल में आगे बताता रहता हूं, ठीक है। तो क्या बताया मैंने आपको कि तत्सम शब्दों के पीछे क्या होगा? छा लगा होगा। क्या लगा होगा? छा लगा होगा। ये यानी छा जिस वर्ड में होगा वो तत्सम होने की उसकी प्रबल संभावना है, ठीक है। तो अगर छा का अगर हम तद्भव बदलेंगे तो ये क्या तो खा में बदलेगा या छा में बदलता है, यानी ये जो छा है ये किस में चेंज होगा? ये खा में चेंज होगा और या छा में चेंज होगा। तो समझ लेना जहां ये वर्ड आए और ये वाले खा और छा, तो वो आपका तद्भव होगा। क्या होगा? तद्भव होगा। और ये छा वाला क्या होगा? हमारा तत्सम होगा। यानी जिन वर्णों में छा आता है उनका जब तद्भव बनाएंगे तब उनमें जो छा है वो खा या छा की ध्वनि में परिवर्तन हो जाएगा। जैसे अक्षर, देखिए अक्षर में छा है, ठीक है, और ये अक्षर में किस में बदल गया? छा में बदल गया। अच्छोर, अच्छोर क्या है? अखरोट, ठीक है। तो अक्षर क्या है यहां? ये हमारा जो ये दोनों वर्ण हैं हमारे क्या हैं? तत्सम हैं। क्या है? तत्सम है। और ये दोनों क्या है हमारे? ये हमारे तद्भव हैं। तो इस तरह से हमने बताया कि जो तत्सम जो में जो छा वर्ण है, छा छत्री वाला जो वर्ण है, ये तद्भव में जाते जाते इसके स्वरूप में परिवर्तन हो जाता है, वो हो जाता है खा खरगोश या छा से छतरी। अगला नियम देखते हैं कि देखिए तत्सम शब्दों में क्या है, ठीक है ना। अब इसमें देखिए, इसमें स्रा वाला है, ये क्या स्रा का प्रयोग होता है, ठीक है। और ये जो स्रा है, ध्यान रखना, ये जो स्रा है ये किसमें जो आएगा? ये तत्सम में यूज होगा। किसमें होगा? तत्सम में यूज होगा। और जब तद्भव पद आएंगे, इसका तद्भव के लिए बात करेंगे, तब ये किसमें जो सा में चेंज हो जाएगा। किसमें? जो दंत सा है, जो दंत सा है, यानी इसे क्या बोलते हैं? इसे दंत सा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? दंती सा बोलते हैं, ठीक है। इसमें ये बदल जाता है, ठीक है। जैसे आपने कहा श्रेष्ठी, ठीक है, श्रेष्ठी, और श्रेष्ठी जो आपका क्या है? तत्सम है। क्यों तत्सम है? क्योंकि इसमें स्रा यूज हुआ है। लेकिन जब इसका हम तद्भव चेंज करेंगे तब इसका क्या हो जाता है? सेठ। क्या हो जाता है? सेठ। श्रेष्ठी क्या हुआ करते थे पहले के जमाने में, जो पाली और प्राकृत में क्या है, ये जो धनी व्यापारी हैं उन्हें श्रेष्ठी कहा जाता था। वहां पर सेठी मिलता है, संस्कृत में आपका श्रेष्ठी हो जाता है। <coughs> अब देखते हैं नियम नंबर तीन है, ये क्या कहता है कि तत्सम शब्दों में सा, यानी जो शल्यम वाला सा है, कौन सा? शल्यम वाला सा, इसे, और इसे क्या कहते हैं? तालब्बी सा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? तालब्बी सा होता है, तालब्बी सा का प्रयोग होता है, ठीक है। और तालब्बी सा भी किसमें? दंती सा में बदल जाता है। ये किसमें बदल जाएगा? दंती सा में बदल जाएगा, दंत सा में बदल जाता है। जैसे आपने देखा होगा यहां लिखा है श्वास, श्वास को हम बदलेंगे तब हमारा हो जाएगा सांस। और जैसे संध्या है, और संध्या किसमें हो गई? सांझ में चेंज हो गई। तो ये जो दोनों शब्द हैं, ये दोनों शब्द हैं वो किसमें हो गए? ये आपके तद्भव हैं। क्या है? तद्भव है। और श्वास और संध्या है, ये कैसे हमारे तत्सम शब्द हैं। तो हम पहचान लेंगे कि किस किसमें कौन कौन सा नियम प्रयोग होता है। एक एक नियम को हम अच्छी तरह से पढ़ेंगे, फिर इसकी प्रैक्टिस करेंगे। मैं आपको विधिवत सारे नियम बता रहा हूं, डिटेल बताऊंगा। कोई भी क्वेश्चन आपको नहीं समझ में आता है, मेरा कोई बात नहीं समझ में आता है तो आप कमेंट बॉक्स में से लिख सकते हैं। साथ ही मैं अभी तक जितने एग्जाम है, चाहे वो यूजीसी में, टीजीटी में, पीजीटी में, यूपी टेट में, जितने भी जहां पर हिंदी सिलेबस है वहां पर जितने भी पूछे गए हैं सारे के सारे जो क्वेश्चन हैं मैं आपसे डिस्कस करूंगा। इस बात को ध्यान रखिएगा, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा कि तद्भव तत्समों का वीडियो मुझे लगता है तीन से चार जाएंगे, छोटे छोटे वीडियो होंगे लेकिन आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगे। ठीक है, तो <clears throat> अगला नियम देखते हैं इसमें क्या है। अगला नियम है तत्सम शब्दों में किसका षटकोण वाला सा, इसे क्या बोलते हैं? मूर्धन्य सा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मूर्धन्य सा बोलते हैं। इसका प्रयोग होता है। जैसे अष्ट, अष्ट को हमने क्या लिखा? आठ, ओष्ठ का ओट, तो ये जो दोनों वर्ण हैं ये आपके क्या हुए? तद्भव हुए। और चूंकि तत्सम शब्दों में किसका प्रयोग होगा? षटकोण वाला सा का, तो ये जो ये हुए वो कैसे हुए? ये आपके तत्सम शब्द हुए। ठीक है, तो तत्सम शब्दों में कौन कौन से सा का प्रयोग हो जाता है? तालब मूर्धन्य सा का प्रयोग होता है और तालब्बी सा का प्रयोग तत्सम शब्दों में प्राय देखने को हमें मिलता है। ठीक है, अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर, नियम नंबर है आपका पांच में है। पांच शब्द में क्या है देखिए, पांच कहता है री शब्द रहता है। ठीक है, जो री की जो मात्रा है इसका जो प्रयोग है वो तत्सम में होता है। ठीक है, ध्यान रखना ये हंड्रेड परसेंट नियम है। री जहां शब्द आएगा वो शब्द हंड्रेड परसेंट क्या होगा? आपका तत्सम शब्द होगा। जैसे ऋषि, मातृदेवी और कृपा। कौन सा? ऋषि, मातृदेवी और कृपा। नहीं क्या बताया मैंने आपको? ऋषि, ठीक है, मातृदेवी और कृपा, यानी जो री की मात्रा जहां पर लग जाएगी, जहां पर री की मात्रा लग जाएगी, ये री की मात्रा है, ये क्या री की मात्रा है, ठीक है, री ऋषि आएगा, ये जो कि जहां भी री की मात्रा प्रयोग होगी वो आपका क्या शब्द होगा? तत्सम शब्द होगा और हंड्रेड परसेंट शब्द होगा। इस तरह से मैंने आपको बताया कि आपको सलजम वाला सा यानी मूर्धन्य सा, तालब्बी सा जिसमें प्रयोग होता है, जिसमें री ऋषि की मात्रा प्रयोग होती है, वे सारे के सारे जो शब्द हैं वो क्या होते हैं? तत्सम शब्द होते हैं। जिसमें छा क्षत्रिय संयुक्त व्यंजन आ जाए, जहां ज्ञानी व्यंजन आ जाए, ये सारे चारों संयुक्त व्यंजन जहां पर प्रयोग किए जाते हैं वो तत्सम शब्द होते हैं। नियम, अगला नियम देखते हैं कि तत्सम शब्दों में वा का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है? वा का प्रयोग होता है, यानी वा, ठीक है। और ये वा जो है वो ओष्ठ वर्ण में बदल जाता है, जो बा बकरी है उसमें बदल जाता है। जैसे आपने देखा होगा बानर, ठीक है, ये बानर है तो ये कौन सा शब्द हुआ? ये आपका तत्सम शब्द हुआ, ठीक है। और बानर किसमें बदल गया? ये बदल गया बंदर। बंदर, बानर को हम क्या बोलते हैं? बंदर। ये कौन सा वाह है? ये आपका ओष्ठ वर्ण है, ठीक है। तो ओष्ठ वर्ण में बदल गया तो ये क्या हो गया हमारा? तद्भव हो गया। तो जो तत्सम से तद्भव जब बदलते हैं तो जो वाह बगुला वाला वाह है, ठीक है, वो किसमें बदल जाता है? वो आपके ओष्ठ बा में बदल जाता है। <coughs> तो ये जो सारे जो नियम आपके जो चल रहे हैं वो आपको बहुत महत्वपूर्ण है, इनको आपको पढ़ते रहना होगा, क्योंकि अगर हम इसको पढ़ेंगे नहीं, समझेंगे नहीं तो कैसे बता पाएंगे, ठीक है ना। अब देखिए नियम अगला देखते हैं, नियम नंबर आठ में क्या कहते हैं। नियम नंबर आठ में क्या कहते हैं कि देखिए हमारे दो अयोगवाह हैं। अयोगवाह कौन कौन से हमारे हैं? अयोगवाह हमारे हैं, अयोगवाह जो कौन कौन से हमारे अयोगवाह है हमारे, एक तो है आपका अनुस्वार है और दूसरा अयोगवाह है जो विसर्ग है। तो जो विसर्ग है और अनुस्वार जो है ये हमेशा किसमें आएंगे? ये दोनों हमेशा तत्सम शब्दों में ही प्रयोग किए जाते हैं, संस्कृत शब्दों में ही प्रयोग किए जाते हैं। तो ये कह रहा है कि अनुस्वार मतलब ये और विसर्ग, ये इनका प्रयोग हमेशा किसमें होगा? तत्सम शब्दों में प्रयोग होगा। जैसे संस्कृत में शब्द में अनुस्वार लगा हुआ है, कंदुक में भी लगा हुआ है और दुख में हमारा विसर्ग लगा हुआ है, और ये तीनों के तीनों हमारे कैसे हैं? ये तत्सम शब्द हैं। कैसे हैं? ये हमारे तीनों तत्सम शब्द हैं। फिर मैंने आपको बताया कि ये नियम को एक एक बार नोट भी कर लीजिएगा। वीडियो के साथ साथ मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा। अगर आपने हमारे ग्रुप को नहीं ज्वाइन किया है तो टेलीग्राम जो ग्रुप है TOPPERS CLUB IAS ACADEMY, जिसकी लिंक इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से इसे ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर आपको टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, ठीक है ना। अब देखिए नौ नवा नंबर क्या, अर्ध व्यंजन, ठीक है। अर्ध व्यंजन यहां पर आता है, अर्ध व्यंजन है वो तत्सम शब्द होते हैं। जैसे आपने कहा कि अग्नि, कैसा? अग्नि, तो अग्नि में क्या हुआ? ये अर्ध व्यंजन आया, तो ये कैसा हुआ? अग्नि जो है वो तत्सम शब्द होगा। जैसे स्खलित, स्खलित, तो इसमें देखिए आध, देखिए अब ये हम नहीं देखेंगे कि ये सा कौन सा जो दंती सा है तो तद्भव होगा, नहीं नहीं, अब यहां देखना पड़ा क्योंकि ये अर्ध व्यंजन के रूप में आया है, तो अर्ध व्यंजन यहां पर आते हैं, उसमें अधिकांश जो वर्ड हैं वो तद्भव सॉरी तत्सम शब्द होते हैं। जहां अर्ध व्यंजन का प्रयोग होता है वहां पर कौन सा होता है? वहां तत्सम शब्द होता है, ठीक है।
अगला नियम देखते हैं, और नियम नंबर है दस, और ये दस नंबर नियम बहुत इंपॉर्टेंट है कि देखिए हमारे जो वर्णमाला वाले हमारा वीडियो देखिएगा, मैंने उसमें अयो उसमें ताड़न जात वर्ण पढ़ाए हैं। ताड़न जात, ताड़न जात जिसको हम उत्क्षिप्त व्यंजन भी कहते हैं, द्विगुण व्यंजन भी कहते हैं, विकसित व्यंजन भी कहते हैं, और फेंके हुए व्यंजन भी कहते हैं। और ये जो व्यंजन हैं वो कौन कौन से हैं? ये व्यंजन हैं हमारे ये और ड ढ, जिसके नीचे ये ताड़न जात बिंदु लगे होंगे। इस जो बिंदु है इसे हम बोल, बोलते हैं ताड़न जात बिंदी बिंदु, ठीक है। तो ये ड और ढ में है, तो जिसमें ये बात आएंगे वो हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट वो तद्भव होगा। ध्यान रखिएगा, मैंने बहुत महत्वपूर्ण बात बताई है। हंड्रेड परसेंट क्या होगा? तद्भव होगा। इनका प्रयोग किसी भी संस्कृत वर्ण में होता ही नहीं है। यानी यहां पर ये दोनों वर्ण आ जाएंगे, वहां क्या होगा, ये वहां पर उत्क्षिप्त व्यंजन आ जाएंगे, वो हमेशा क्या होगा? तद्भव होगा। हमेशा क्या होगा? तद्भव होगा। यानी तत्सम शब्दों में इनका प्रयोग हो ही नहीं सकता, ठीक है। ये थंब रूल है, ये हंड्रेड परसेंट नियम लगता है। दूसरा, चंद्र बिंदु वाले हमेशा तद्भव होंगे। अगला नियम है ग्यारह, नियम नंबर ग्यारह, जहां पर चंद्र बिंदु लगा होगा वो कभी भी तत्सम शब्द नहीं हो सकता, वो हमेशा तद्भव होगा, क्योंकि ये विकसित हैं ये दोनों, और जो ताड़न जात हैं ये हिंदी में विकसित हुए हैं, इसीलिए इसको विकसित व्यंजन भी कहते हैं। अगला पॉइंट देखते हैं। इस अगले पॉइंट में है कि छ छ त्र ज्ञ वर्ण तत्सम में ही प्रयोग होते हैं। छ त्र ज्ञ, छ त्र ज्ञ वर्ण हमेशा किसमें प्रयोग होते हैं? ये हमेशा प्रयोग उसमें होते हैं, किसमें? तत्सम में। क्या होंगे? तत्सम में होंगे। जैसे क्षेत्र है, क्षेत्र को खेत बोल दिया गया, मैंने नियम बताया था, छा चेंज हो जाता है खा में, ठीक है, त्रा चेंज हो गया ता में। त्रीणी तीन, यज्ञोपवीत जनेऊ, ज्ञान को मतलब होता है जानना। तो यहां पर ये जो तीनों जो संयुक्त व्यंजन है ये जहां होंगे वो हंड्रेड परसेंट क्या होगा? तत्सम होगा, ध्यान रखिएगा। इस तरह से मैंने आपको तद्भव और तत्सम को पहचानने के नियम बताए, तद्भव और तत्सम की परिभाषा बताई है। अब आपके जो नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं क्रमशः विभिन्न एग्जाम में आए हुए तद्भव और तत्सम शब्दों का व्याख्या करूंगा, पहचानना बताऊंगा कैसे आए हैं और किस तद्भव का कौन सा तत्सम शब्द होता है इस बारे में। तो आप लगातार वीडियो को देखते रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसको शेयर कीजिए। अगर ये वीडियो आप फेसबुक पेज पर आप देख रहे हैं तो हमारे जो फेसबुक पेज है TOPPERS CLUB IAS ACADEMY, उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर ये वीडियो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने संबंधी, अपने मित्रों को उसको शेयर कीजिए। अगर ये वीडियो आप ट्विटर पर देख रहे हैं तो हमें ट्विटर पर फॉलो कीजिए। <clears throat> आपने हमको सुना, उसके लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद।